Welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में कुक और हेल्पर की वैकेंसीज के बारे में, आईपीएच के इंटरव्यू शेड्यूल और रिजल्ट्स के बारे में और साथ में अकाउंटेंट और जूनियर एग्जीक्यूटिव की नई जॉब वैकेंसी के बारे में। चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। सबसे पहले बात करते हैं आउटसोर्स कर्मियों की। आउटसोर्स कर्मी काफ़ी समय से ये डिमांड कर रहे थे कि उनके लिए कोई रेगुलर पॉलिसी बनाई जाए। ऐसे में सरकार ने आउटसोर्स कर्मियों के लिए कौशल विकास निगम की स्थापना की थी और आउटसोर्स कर्मियों को कौशल विकास निगम के अधीन लाया जाना था, लेकिन कहीं ना कहीं आचार संहिता के चलते आउटसोर्स कर्मियों के लिए जो पॉलिसी आ रही थी वो बीच में ही रुक गई। लेकिन जल्द ही आचार संहिता खत्म होगी और आउटसोर्स कर्मियों के लिए हम लोग नए अपडेट्स देखेंगे। एनटीटी डिप्लोमा धारकों का ये कहना है कि अगर सरकार जल्द ही एनटीटी भर्तियां शुरू नहीं करती हैं तो एनटीटी डिप्लोमा धारक ऐसी स्थिति में विरोध प्रदर्शन करेंगे। Himachal Pradesh state electronic development corporation को एनटीटी भर्ती का जिम्मा दिया गया है। एनटीटी भर्तियां आउटसोर्स के ऊपर होनी जा रही हैं और सैलरी नौ हज़ार पाँच सौ रुपये रखी गई है। हिमाचल प्रदेश के रेस्ट हाउसों में कुक और हेल्पर वैकेंसी के लिए आवेदन मांगे गए थे और आवेदन की ये प्रक्रिया आचार संहिता लगने से पहले पूरी हो चुकी थी, लेकिन आचार संहिता के चलते रेस्ट हाउस में इन वैकेंसी के लिए इंटरव्यू की जो डेट्स थी वो नहीं आ पाई थी। तो हिमाचल प्रदेश के रेस्ट हाउसों में वन विभाग की तरफ से जो ये भर्तियां होनी थी इनके लिए अब आगे की तैयारियां शुरू कर ली गई हैं और जल्द ही हम लोग वन विभाग में कुक और हेल्पर की वैकेंसी के लिए इंटरव्यू की डेट्स भी देखेंगे। तो जैसे ही इंटरव्यू की डेट्स आएंगी नए अपडेटेड वीडियो आप लोगों को मिलेगा। चैनल के ऊपर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वहीं दूसरी ओर हिमाचल प्रदेश जल शक्ति विभाग में भी पैरा कुक और हेल्पर के लिए वैकेंसियां निकाली गई थी और इंटरव्यू भी हो चुके थे, कई कैंडिडेट्स को सिलेक्शन भी मिल चुका है, लेकिन अभी भी कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं, कई डिवीज़न ऐसी हैं जहां पर इंटरव्यू नहीं हुए हैं। तो जैसे ही आचार संहिता खत्म होगी तो आईपीएच के इंटरव्यू आने भी शुरू हो जाएंगे और आप लोगों के रिजल्ट्स भी आएंगे। बस आपको थोड़ा समय और इंतज़ार करना है। और अगर आचार संहिता के बीच में भी कोई अदर notification आती है आईपीएच की तो हम आपको अपडेट ज़रूर करेंगे। अगर आप डिस्ट्रिक्ट ऊना और गगरेट से बिलोंग करते हैं तो शंकर स्टील कंपनी में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर MCom BCom pass accountant female की आवश्यकता है। एक साल का इन्होंने एक्सपीरियंस मांगा है और अगर कोई गगरेट से 10 किलोमीटर की रेंज में कैंडिडेट जो है वो रहता है तो उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। तो अगर आप चाहें तो शंकर स्टील कंपनी में आप लोग अकाउंटेंट फीमेल की वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। बाकी फ़ोन नंबर इन्होंने दिए हैं, ज़्यादा जानकारी आप इस फ़ोन नंबर से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों अगली वैकेंसीज आईआईटी मद्रास में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया जॉब वैकेंसी है ये। जूनियर एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी, अगर आपने डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग किया है और आपके 60% मार्क्स हैं सिविल इंजीनियरिंग में तो आप इन वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। सैलरी चालीस हज़ार के करीब रहेगी। आवेदन करने के लिए लास्ट डेट 24 नवंबर रखी गई है। बाकी इन वैकेंसी की फुल notification और अप्लाई लिंक दोनों ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। Please show support, like, share, subscribe to our channel for more videos. Thanks for watching.